नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोहित और आप देख रहे हैं beegroo Music Series. दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए एक और नई वीडियो लेके आया हूं जिसमें मैं आप लोगों को mono amplifire की सेटिंग के बारे में बताऊंगा। वैसे तो इसका टेक्निकल तरीका थोड़ा अलग है, टूल्स के साथ इसको सेट किया जाता है, बट फिर भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है जिसमें थोड़ा सा टेक्निकल तरीके से मैंने समझाया हुआ है। तो आज मैं आपको इसको बिल्कुल देसी तरीके से समझाऊंगा जिससे ये सेटिंग आप लोगों के दिमाग में हंड्रेड परसेंट आ जाएगी। क्योंकि देखो, मैं आप लोगों को एक चीज़ समझा देता हूँ, कभी भी किसी भी एम्पलीफायर की ट्यूनिंग हम किसी के कहने पे या फ़ोन पे या किसी तरीके से नहीं करवा सकते, क्योंकि उसके लिए हो ही नहीं सकता। वैसे तो ये पॉसिबल, अगर जो मैं वो पॉइंट भी आपको बताऊं तब भी ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। अगर किसी का तुक्का लग गया लग गया, बट ये सेटिंग जब तक आप अपने कानों से नहीं सुनोगे तब तक आप कर भी नहीं पाओगे। इसलिए इसको वही बंदा कर सकता है जो इस चीज़ के सामने बैठा है और जो इसको सेट कर रहा है। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना कि आपके जो एम्पलीफायर की सेटिंग है वो आपको खुद करनी है। बस मेन चीज़ है आपको पता होना चाहिए कि आप कर क्या रहे हो। तो वही चीज़ें मैं आप लोगों को आज इस वीडियो में समझाऊंगा। सबसे पहले तो ये चीज़ जान लो इस एम्पलीफायर की कि हमें अपनी आरसीए कहाँ पे लगानी चाहिए। ये इनपुट जहाँ पे लिखा होता है लेफ़्ट राइट, वहाँ पे अपनी आरसीए आप हमेशा लगाया करो। तो दूसरी बात ये है कि सेटिंग आपको अपने आप करनी होगी, किसी और के भरोसे आपको बैठना भी नहीं है। मैं तरीका आप लोगों को समझा देता हूँ कि कैसे किस हिसाब से सेटिंग को आप कर, करोगे, उसी हिसाब से आपको इसको सेट करना होता है। देखो, इसमें मैं सेटिंग तो आप लोगों को समझा दूंगा, बट subwoofer के डैमेज की गारंटी आपकी होगी उसमें, क्योंकि गेन को आरएमएस के हिसाब से सेट करना वो थोड़ा मुश्किल होता है। तो चलिए एक बार मैं आपको स्टार्ट करता हूँ वीडियो को, एक बार समझा देता हूँ आपको कि कौन सी चीज़ क्या काम करती है। सबसे पहले आती है हमारी गेन। तो गेन को थोड़ा ध्यान से समझना सीखना, मैं आप लोगों को समझाऊंगा कि ये काम कैसे करती है। जो गेन होती है हमारी, ये गेन का थोड़ा सा ध्यान रखो। गेन कभी भी वॉल्यूम की तरह काम नहीं करती। एक तरीके से इसको कह सकते हो आप, अगर जो आपको अपने एम्पलीफायर की आरएमएस को कम करना है तब आप इसका यूज़ कर सकते हो। अगर जो आपका एम्पलीफायर आपके subwoofer के हिसाब से है पूरा पूरा, तब आपको इसको एक अच्छे तरीके से सेट करना होता है। अब इसको सेट करने का तरीका क्या है मैं आपको बता देता हूँ। ये भी आपको अपने कानों से सुनना होगा कि हमारा जो subwoofer है वो डिस्टॉर्शन तो नहीं दे रहा कहीं पे जाके, क्योंकि इसको सेट वहाँ पे करना होता है। काफ़ी सारे एम्पलीफायर्स के ऊपर लिखा होता है कि ये इतने वोल्ट का एम्पलीफायर है, आउटपुट इनपुट इसकी, और इसको यहाँ पे सेट करो। मान लो आपका एम्पलीफायर है या स्टीरियो है आपका, वो थ्री वोल्ट का है, तो इसकी गेन की जो नॉब है वो थ्री वोल्ट के हिसाब से ही हमें सेट करनी होती है, ठीक है। तो गेन का मतलब सिर्फ इतना ही होता है, गेन इससे ज़्यादा कोई काम नहीं करती। अगर जो आप सोचते हो कि गेन वॉल्यूम की तरह काम करती है तो ये आपकी गलत फहमी है, ये गलत है। गेन वॉल्यूम की तरह काम नहीं करती। हाँ, एक तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो, अगर जो आपके एम्पलीफायर की आरएमएस ज़्यादा और subwoofer की पावर कम, तब आप गेन से काम ले सकते हो। इसके अलावा गेन से आप काम नहीं ले सकते। उसके बाद जो हमारा आएगा वो आता है आगे एलपीएफ। एलपीएफ का मतलब क्या होता है? एलपीएफ की फुल फॉर्म सबसे पहले जान लो। एलपीएफ की फुल फॉर्म होती है लो पास फिल्टर। अब लो पास फिल्टर करता क्या है? जो अनवांटेड सिग्नल्स होते हैं जो हमारा एम्पलीफायर हमारे subwoofer तक पहुंचाता है। मान लो कई बार आपने नोट किया होगा, जब भी आप एलपीएफ को बढ़ाते हो तो आपके subwoofer से खर खर की आवाज़ें आनी शुरू हो जाती हैं, पड़ पड़ की आवाज़ें, कुछ ऐसी आवाज़ें आनी शुरू हो जाती है जिसको हम डिस्टॉर्शन बोलते हैं। तो उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए एलपीएफ बनाया गया। अब एलपीएफ को सेट कैसे करना है आपको? एलपीएफ को उस हिसाब से सेट करो जहाँ पे आपका एम्पलीफायर जो है, जो subwoofer है, वो बिल्कुल क्लीन बजने लगे, बिल्कुल साफ बजने लगे, वहाँ पे इसको सेट कर दो आप। तो मोस्टली इसको 50 टू 60 परसेंट पे ही ज़्यादातर सेट किया जाता है। बाकी डिपेंड करता है एनक्लोज़र के ऊपर, subwoofer के ऊपर, ये डिपेंड करता है कि आपको इसको कहाँ पे सेट करना है। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखो कि इसको बस इसी हिसाब से सेट करना होता है कि जहाँ पे आपका subwoofer क्लीन बज रहा है वहाँ पे इसको सेट कर दो। जहाँ पे आपका subwoofer लो भी अच्छी दे रहा है और लाउड भी अच्छी दे रहा है, वहाँ पे उसी हिसाब से इस चीज़ को सेट कर लेना चाहिए। उसके बाद आता है हमारा सबसोनिक। अब सबसोनिक क्या काम करता है? सबसोनिक जो होता है वो हमारे जो लो फ्रिक्वेंसी होती हैं, जो लो फ्रिक्वेंसी होती हैं हमारी, उनको सेट करने के लिए होता है। कई बार आप नोट करना कि आप जब सबसोनिक बिल्कुल ख़त्म कर बिल्कुल ख़त्म कर देते हो, ज़ीरो कर देते हो, ऑफ कर देते हो सबसोनिक को, तो आपके subwoofer की एक्सकर्जन जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है, बहुत ज़्यादा उछलने लगता है। कहने का मतलब ये उसी चीज़ को सेट करने के लिए होता है। जब आपके subwoofer को हद से ज़्यादा लो फ्रिक्वेंसी मिलने लगे तो ये उस चीज़ को सेट करने के लिए होता है।
तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। सबसोनिक भी बहुत ज़्यादा subwoofer ख़राब करता है, तो इसको भी एक तरीके से सेट करना होता है कि अपने कानों से सुनकर कि जहाँ जहाँ पे हमारा सबसोनिक बिल्कुल सेट है, क्लीन बज रहा है, वहाँ पे इसको सेट कर दो। इसके अलावा कुछ नहीं छेड़ना आपको। उसके बाद जो आएगा हमारा, वो आता है बेस बूस्ट फ्रीक्वेंसी। अब बेस बूस्ट फ्रीक्वेंसी क्या चीज़ है, देखो इसका टेक्निकल तरीका कुछ और है, वैसे मैं आपको देसी सी लैंग्वेज में समझा देता हूँ, क्योंकि अगर जो देसी लैंग्वेज में मैं समझाता हूँ, जैसे समझा रहा हूँ, तो ये चीज़ें कुछ और बनती हैं, और टेक्निकल तरीके से अगर आप समझोगे तो तब ये चीज़ें कुछ और होती हैं। तो मैं एक देसी सी लैंग्वेज में आपको बता देता हूँ कि बेस बूस्ट फ्रीक्वेंसी क्या है। बेस बूस्ट फ्रीक्वेंसी को आप अपने उस हिसाब से सेट करना है कि आपको ज़्यादा किस फ्रीक्वेंसी पे ध्यान रखना है। मान लो यहाँ पे thirty thirty hertz to eighty hertz लिखा हुआ है, जहाँ पे भी इसकी नोब को आप सेट करोगे तो वहाँ पे आपकी ये उसी फ्रीक्वेंसी पे ज़्यादा ध्यान देगा, ठीक है। अब ये बेस बूस्ट क्या है, बेस बूस्ट खाली जो है ये चीज़ क्या है, इससे क्या होगा कि आपने जो अपने एम्पलीफायर की सेटिंग की है, ये भी मैं एक देसी जुगाड़ ही बता रहा हूँ, टेक्निकल तरीके से ये भी कुछ और निकलता है, ठीक है। अब जो आपने पूरे एम्पलीफायर की सेटिंग कर दी है आपने, अब उस सेटिंग को, सेम सेटिंग आपको थोड़ी सी आवाज़ बढ़ानी है, जैसे कि हाँ भाई मेरे को अब सेटिंग इसकी सही हो गई है, अब मेरे को थोड़ा सा लाउड चाहिए सिस्टम, तो यहाँ से आप अपने पूरे सिस्टम की डीबी को बढ़ा सकते हो। तो यहाँ पे बस यही काम होता है इनका, इसके अलावा एम्पलीफायर में और कोई सेटिंग नहीं है। बाकी अभी कमेंट काफ़ी सारे आ जाएंगे कि ये चीज़ ऐसे होती है, ये चीज़ ऐसे होती है, ये चीज़ ऐसे होती है। देखो मैं आप लोगों को अगर जो किसी को देखनी है प्रॉपर तरीके से, टेक्निकल तरीके से समझना है थोड़ा सा, तो वो मेरी पीछे एक वीडियो है एम्पली mono amplifire के सेटिंग की, वहाँ पे जाके आप लोग देख सकते हो उसको भी। और ये मैंने एक देसी सी लैंग्वेज में आपको समझाया है कि हाँ भाई आप अपने एम्पलीफायर को ऐसे ट्यून कर सकते हो। मेन चीज़ देखो ध्यान रखना कि जो गेन है, गेन से आपके subwoofer के ख़राब होने के चांसेस होते हैं, ठीक है, क्योंकि जब डिस्टॉर्शन हद से ज़्यादा मिलने लगे subwoofer को, वैसे तो सारी जो नॉब होती हैं एम्पलीफायर में वो सभी subwoofer के लिए हार्मफुल होती हैं, ख़तरनाक होती हैं, तो इसीलिए हमेशा एम्पलीफायर की सेटिंग थोड़े ढंग से करोगे, अच्छे तरीके से करोगे, सोच समझ के करोगे, अपने कानों से सुन के करोगे, क्योंकि कई लोग तो डिस्टॉर्शन को ही भी बेस मानते हैं। जब subwoofer पर पर करने लगता है ना तो उसको भी बेस मानते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता लगता कि हमारा subwoofer अब ख़राब होने वाला है। तो इसलिए इस चीज़ के साथ हम ज़्यादा पंगे ना लें। एक क्लीन subwoofer अगर जो आप मान लो आपका 400 आर एम एस का subwoofer है, ठीक है, अगर उस subwoofer को आप क्लीन पावर 500 भी दो ना तो भी आपका subwoofer चल जाएगा, लेकिन शर्त यह है कि वो पावर क्लीन होनी चाहिए, साफ़ होनी चाहिए, कोई डिस्टॉर्शन नहीं होना चाहिए।
चाहे आपका किसी भी कंपनी का subwoofer हो, उसको पावर अगर जो 400 से आप 500 भी दे दोगे ना क्लीन, तब भी वो चल जाएगा। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। मेन चीज़ है कि सेटिंग, आप सेटिंग किस तरीके से करते हो, किस हिसाब से उसकी सेटिंग को आप कर रहे हो, ये चीज़ मायने रखती है। इसके अलावा कुछ भी एम्पलीफायर में और नहीं होता। बाकी तो यही इनपुट वगैरह होती है, पीछे की सेटिंग जो होती है। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक करना, बुरी लगे तो डिसलाइक करना। जो मेरे नए भाई हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए आप लोगों से अलविदा लेता हूँ। Bye bye.